इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो अलग लैपटॉप्स के बारे में। तो दोनों लैपटॉप्स का मैं आज आपको इस वीडियो में देने वाला हूं कंपैरिजन। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको ASUS के दो लैपटॉप्स हैं उनका कंपैरिजन देने वाला हूं। उनके स्पेसिफिकेशन को हम कंपेयर करेंगे, उनके फीचर्स को हम कंपेयर करेंगे, कंपेयर करेंगे हम उनकी प्राइस को। तो वीडियो को पूरी और एंडिंग तक देखिएगा ताकि आपको उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन जानकारी मिल सके। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोग के लिए ऐसी ही वीडियोस मिलती रहें, क्योंकि मेरा मेन मोटिव है आप लोग के लिए ऐसा ही एजुकेशनल, इंफॉर्मेटिव और वैल्यूएबल कंटेंट प्रोवाइड करवाता रहूं, ताकि आपकी जिससे हेल्प हो सके, नॉलेज बढ़ सके, एजुकेशन बढ़ सके, कुछ अच्छा आपको उससे सीखने के लिए मिल सके। तो वीडियो को पूरी और एंडिंग तक देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी, कोई भी इंफॉर्मेशन आपकी मिस ना हो और हर एक चीज आपको सही तरीके से सीखने के लिए मिल सके। अब देखिए दोस्तों, वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं दोनों लैपटॉप्स के क्या नाम होने वाले हैं, है ना, उस पर हम डिटेल में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। और इनकी मेरे चैनल पर डेडिकेटेड वीडियो भी अपलोड्स हैं, आप वो भी देख सकते हैं, है ना। अगर चाहते हैं आप सिंगल वीडियो देखना हर एक लैपटॉप की अलग अलग, तो आप वो भी देख सकते हैं, मेरे चैनल पर अपलोड्स हैं। तो देखिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल्स में बात करते हैं। और आप वीडियो स्टार्ट होने से पहले थोड़ा सा मिनट है आपके पास, एक मिनट, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, आपको वीडियोस कैसी लगती है मेरी हर एक चीज डिटेल में जरूर बताइए मुझे। तो देखिए बात करते हैं दोनों लैपटॉप्स के नाम क्या होने वाले हैं। तो दो की दोनों लैपटॉप जो है ASUS company होने वाले हैं, Zenbook Duo OLED A one P C Intel Core Ultra nine के साथ होने वाला है। और दूसरा जो लैपटॉप है वो होने वाला है ASUS के साइड से ASUS Zenbook Duo OLED A I P C है, Intel Core Ultra 7, एक है अल्ट्रा 7, एक है अल्ट्रा 9, दो अलग अलग लैपटॉप्स हैं। इनकी प्राइस की बात करते हैं तो अल्ट्रा 9 वाले की प्राइस होने वाली है two lakhs thirty nine thousand और अल्ट्रा 7 वाले की प्राइस होने वाली है टू लाख नाइनटीन थाउजेंड। ठीक है, ये इनकी प्राइस होने वाली है। नीचे अगर हम इनकी हाईलाइट्स की बात करते हैं, अल्ट्रा 9 वाले की हाईलाइट्स की बात करते हैं क्या होने वाली है, तो इसमें आपको देखने के मिल रहा है इंटेल कोर का अल्ट्रा 9 का प्रोसेसर, बत्तीस जीबी की L P D D R five X RAM मिल रही है, विंडो 11 ऑपरेटिंग सिस्टम है, वन टेराबाइट की एस एस डी है और 14 इंचेस की डिस्प्ले देखने के लिए मिल रही है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं अल्ट्रा 7 वाले की। तो अल्ट्रा 7 में क्या मिल रहा है, अल्ट्रा 7 में आपको इंटेल कोर अल्ट्रा 7 का प्रोसेसर है, बत्तीस जीबी की L P D D R five X RAM है, विंडो 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम है और 14 इंचेस की डिस्प्ले है। दोनों ही लैपटॉप जो हैं जो कि टच स्क्रीन में आपको देखने के लिए मिलेंगे। देखिए अभी जो 10 से 15 20 हजार रुपए का जो डिफरेंस जो है, जो कि सिर्फ अभी तक डिफरेंस जो देखने के लिए मिल रहा है वो कि सिर्फ प्रोसेसर में देखने के लिए मिला है। एक में अल्ट्रा 9 है, एक में अल्ट्रा 7 है। अब देखिए नीचे आते हैं और बात करते हैं जनरली टाइप होने वाला डुअल स्क्रीन लैपटॉप होने वाले हैं। डुअल स्क्रीन पे आप इस पे वर्क कर सकते हैं आसानी से। सीरीज होने वाली है ZenBook Duo OLED A I P C, इसकी सीरीज है, दोनों की सेम ही सीरीज के लैपटॉप है, है ना। Suitable for processing, multitasking, entertainment, everyday use, learning, performance and travel, इन सब चीजों के लिए ये दोनों ही लैपटॉप सूटेबल है।
टच स्क्रीन दोनों ही लैपटॉप्स देखने के लिए मिल रहे हैं आपको, टच स्क्रीन में देखने के लिए मिलेंगे, है ना। इसके बाद web camera, full H D camera with I R function to support window hello के साथ, दोनों में सेम कैमरा फंक्शंस देखने के लिए आपको मिलेंगे, है ना। यूएसबी पोर्ट्स की बात करते हैं कि दोनों लैपटॉप्स में किस किस प्रकार से यूएसबी पोर्ट्स अवेलेबल हैं, क्योंकि देखिए यूएसबी पोर्ट्स भी जो होते हैं बहुत ज़्यादा जरूर, जरूरत होती है। एचडीएमआई पोर्ट है या नहीं है, टाइप सी के पोर्ट्स है या नहीं है, कौन सी जनरेशन के पोर्ट्स इसमें देखने के लिए मिल रहा है, वो हम डिटेल्स में एक बार बात कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे वेब कैमरा देखने के लिए मिल रहा है, आ, वो मैंने आपको बता ही दिया। यूएसबी पोर्ट्स आपको 3.2 जेन के टाइप ए का पोर्ट देखने के लिए मिल रहा है, Thunderbolt 4 support, display power delivery port देखने के लिए भी मिल रहा है। आपको टाइप सी का पोर्ट देखने के लिए इसे मिल रहा है 3.2 जेन का, है ना। दोनों में सेम ही यूएसबी पोर्ट्स देखने के लिए मिल रहा है, लगभग सब चीजें सेम ही देखने के लिए मिल रही हैं। सील पैक मिलेगा आपको, जिसमें laptop, power adapter, user guide, warranty documents, ये सब चीजें आपको साथ लैपटॉप के मिलेंगी, दोनों ही लैपटॉप के साथ। अब प्रोसेसर का नेम जो कि आपको बताया मैंने, जो कि कोर अल्ट्रा 9 है, एक में कोर अल्ट्रा 7 है। क्लॉक स्पीड क्या होने वाली, कोर अल्ट्रा 9 वाली की जहां तक कि ज्यादा होने वाली, क्लॉक स्पीड 5.1 गीगाहर्ट्ज होने वाली है, और कोर अल्ट्रा 7 वाले की 4.8 गीगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड होने वाली है। अब इनकी रैम जो मैंने आपको बताया दोनों में सेम रैम है, thirty two G B L P D D R five X, दोनों में इस अल्ट्रा 7 वाले में सेम ही रैम देखने के लिए मिल रही है। एस एस डी की कैपेसिटी यहाँ पे 1 टेराबाइट है, दोनों में एस एस डी है। एच डी डी कैपेसिटी यहाँ इस दोनों में नहीं है, 1 टेराबाइट की एस एस डी आपको देखने के लिए मिल रही है। दोनों में ही विंडो 11 का ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने के लिए मिलेगा, है ना। डिस्प्ले के क्या क्या फीचर्स हैं वो आप बात कर लेते हैं। 14 इंचेस की full H D OLED display, display है, 16 रेशो 10 एस्पेक्ट रेशो है, है ना। रिफ्रेश रेट 400 नीट्स की है, है ना। पीक ब्राइटनेस 500 नीट्स तक भी आपको आसानी से देखने के लिए मिल सकती है। इसके बाद आपको इसमें display H D R true black 500 120 billion colours के साथ देखने को मिल रही है, मतलब एक्यूरेट कलर आपको प्रोवाइड करवाएंगे ये, है ना। दोनों में सेम ही देखिए, 70% लेस हार्मफुल ब्लू लाइट को किया गया है, मतलब 30% ही आपको डिफेक्ट करेंगी, इफेक्ट करेंगी, और 70% तक उन्हें रिड्यूस किया है, जो कि हार्मफुल ब्लू लाइट्स होती हैं उनको, ऐसा भी यहाँ पे उन्होंने क्लियर किया है। ग्राफिक कार्ड की बात करते हैं, इसमें इंटेल का integrated A R C graphic card है, दोनों में ही सेम ग्राफिक कार्ड देखने को मिल रहा है ए आर सी, है ना। तो सिर्फ देखिए जो कि पंद्रह हजार बीस हजार रुपए का जो डिफरेंस देखने के लिए मिला है, जो सिर्फ मेरे को यहाँ तक देखा पूरा मेरे को कंपैरिजन दिया है मैंने आपको इस वीडियो में दोनों लैपटॉप्स के बारे में, तो सिर्फ कंपैरिजन के यही रिजल्ट निकला है कि दोनों में सिर्फ अल्ट्रा प्रोसेसर का फर्क है। एक में अल्ट्रा 9 है जिसमें थोड़ा सा प्राइस महंगा है, लगभग यहाँ पे हम बात करें तो बीस हजार रुपए महंगा यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, है ना। और बीस हजार रुपए सस्ता आप अल्ट्रा 7 भी ले सकते हैं। और सारे फीचर्स हर एक चीज सेम टू सेम आपको देखने के लिए मिलेगी दोनों। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में इतना ही। आज की इस वीडियो में मैंने आपको ASUS Zenbook Duo OLED A I P C Intel Core Ultra 9, लैपटॉप्स के बारे में जानकारी दी है और सेकंड लैपटॉप था हमारा ASUS Zenbook Duo OLED A I P C Intel Core Ultra 7। तो आज इस वीडियो में मैंने आपको इन दोनों लैपटॉप्स के बारे में कंपैरिजन दिया है। तो आज इस वीडियो में इतना ही। मैं आप लोग के लिए मेरे चैनल पर ऐसे ही एजुकेशनल, इन्फॉर्मेटिव और वैल्यूएबल वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट लैपटॉप इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो के साथ। Take care, bye bye.